हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ऑनेस्ट यूजर रिव्यूज की नई वीडियो में। सामने आप देख रहे हैं टाटा की साइड से 2023 में लॉन्च किया गया नया प्रोडक्ट जिसका नाम है tiago EV. अपने पेट्रोल और सीएनजी अवतार में पहले ही काफी धूम मचाने के बाद इस बार tiago को EV अवतार में लॉन्च किया गया है और इसी के साथ ये बन गई है भारत की सबसे कम कीमत वाली EV. दोस्तों, एक लाख रुपए की कम कीमत वाली टाटा नैनो की बात हो या महँगी ईवीओ के बीच में सस्ती EV प्रोवाइड करने की बात हो, टाटा ने हमेशा सही कर दिखाया है कि भाई हम लोग आम आदमी के साथ हैं। तो दोस्तों, जब सबसे पहले नेक्सॉन EV को लॉन्च किया गया था उस टाइम पे उसके प्राइसेस थे 14 से 15 लाख के आसपास, वो ऑन रोड आपको देखने को मिल जाती थी। उसके बाद टाटा की साइड से टिगोर EV को लॉन्च किया गया और पूरे पैंतालीस हजार से ज्यादा EV बेचने के बाद अब tata tiago EV को 10 लाख से कम के बजट में, एक आम आदमी के बजट में EV को यहाँ पे लॉन्च किया जा चुका है। अगर आपका बजट है 10 लाख से कम और आप 2023 में परचेज करना चाहते हैं एक नई EV, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी यूजफुल होने वाला है। शुरुआत कर लेते हैं इसके वेरिएंट से। तो XC बेस और XT बेस दो वेरिएंट में आपको 19.2 किलोवाट आवर की बैटरी मिल जाती है, जिसमें आपको 257 किलोमीटर की मैक्सिमम रेंज मिल जाती है। और अगर आप इसके XZ plus और XZ plus fast charging option पे जाते हैं तो वहां आपको मिल जाती है 24 किलोवाट आवर की बैटरी, जिससे आपको मिलने वाली है 315 किलोमीटर तक की बेहतरीन रेंज। बात कर लूं इसकी प्राइसेस की, तो इसकी कीमतें शुरू होती हैं एक्स शोरूम 8.69 लाख से और टॉप मॉडल की कीमत है 11.99 लाख रुपीस। ये आप इसका टॉप वेरिएंट XZ plus देख रहे हैं। शुरुआत कर लेते हैं की से, तो lock unlock, follow me headlamp और बूट ओपनिंग के बटन के साथ आपको मिल जाती है टाटा की प्रीमियम की। कुछ इस तरीके से होने वाला है इसका फ्रंट लुक। फ्रंट में आपको दोनों हेडलैम्प को कनेक्ट करते हुए स्काई ब्लू कलर की स्ट्रिप देखने को मिलती है, जो कि है टाटा की EV थीम। साथ ही आपको मिल जाती है पियानो ब्लैक कलर की यहाँ पे क्लोज बम्पर ग्रिल, नीचे दिए गए हैं स्किड प्लेट्स और यहाँ पे ट्राई एरो थीम के साथ रेडिएटर ग्रिल है, यहाँ पे टोइंग हुक है और नीचे आपको मिल जाते हैं हेलोजन बेस फॉग लैम्प, जिसके साथ आपको देखने को मिलेंगे एलईडी डीआरएल्स और उसके साथ प्लास्टिक में थोड़ा सा डिजाइन। हेडलैम्प्स की बात करूं तो आपको मिल जाते हैं हेलोजन प्रोजेक्टर बेस हेडलैम्प्स, जिसके साथ माउंटेड हैं turn indicators. Halogen base projector headlamps के ऊपर आपको देखने को मिल जाएंगे क्रोम की फिनिश के साथ थोड़ा सा डिजाइन, जो इसे देता है कूल लुक। और इसकी जो स्काई ब्लू कलर की स्ट्रिप है वो इसे एक प्रीमियम स्टांस देती है। साथ ही इसके पियानो ब्लैक कलर की ग्रिल्स में आपको मिल जाते हैं ट्राई एरो टाटा की थीम, डॉट ईवी का बैजिंग है, यहाँ पे टाटा का लोगो दिया गया है। कुछ इस तरीके से होने वाला है इसका पूरा फ्रंट लुक। ये आप इसका ट्रॉपिकल मिस कलर देख रहे हैं। इसके अलावा teal blue, black, white, grey के साथ टोटल पांच कलर ऑप्शन में tata tiago EV आपको मिल जाती है। ये है दोनों रेन सेंसिंग वाइपर, यहाँ पे दिया गया है रेन सेंसर। इसके अलावा आपको ब्लैक कलर की रूफ देखने को मिल जाती है, डुअल टोन कलर के साथ ही आपको देखने को मिल जाती है। और कुछ इस तरीके से होने वाली है side profile. Shark fin antenna तो नहीं दिया गया है, नॉर्मल क्लासिक एंटीना देखने को मिल जाता है।
लेंथ है इसकी 3.7 मीटर, विड्थ है 1.6 मीटर, 1.5 मीटर हाइट है, ग्राउंड क्लियरेंस है 165 mm, व्हील बेस होने वाला है 2400 mm का, वहीं टर्निंग रेडियस है 5.1 मीटर का। दोस्तों tiago EV में फेंडर पे भी आपको EV की बैजिंग देखने को मिल जाती है। आइए बात कर लेते हैं इसके टायर प्रोफाइल की। तो इसमें आपको 14 इंचेस के हाइपर स्टाइल स्टील व्हील्स मिल जाते हैं, जिसमें आगे डिस्क ब्रेक्स दिए गए हैं और पीछे ड्रम ब्रेक्स देखने को मिल जाते हैं। ये एलॉय व्हील्स नहीं होने वाले हैं, ये स्टील व्हील्स हैं और इसमें व्हील कवर आपको कंपनी फिटेड देखने को मिल जाता है। अगर बात करूं इसके सस्पेंशन की तो आगे आपको independent lower wishbone MacPherson dual path suspension मिलेंगे, पीछे ट्विस्ट बीम के साथ कॉइल स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे। ये है इसके ब्लैक कलर की फिनिश लिए हुए ORVMs जो कि होने वाले हैं ऑटोमेटिक फोल्डेबल, इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल। आते हैं टर्न इंडिकेटर के साथ। नीचे कोई भी कैमरा या पडल लैम्प देखने को नहीं मिलता है। चारों ही डोर हैंडल्स पे यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक कलर की फिनिश देखने को मिल जाती है, जो इसे बनाती है एकदम कूल। कुछ इस तरीके से होने वाला है इसका पूरा इंटीरियर। अब बात कर लेते हैं tiago EV में मिलने वाली सेफ्टी की। तो इसके आईसी इंजन वाले वेरिएंट को 5 में से 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग ग्लोबल एनकैप की साइड से मिल चुकी है और इसका tiago EV आईसी इंजन है बेस्ट हैचबैक सेफ्टी के मामले में। दोस्तों इसमें मिलने वाले सेफ्टी फीचर्स की बात करूं तो इसमें आपको दो एयरबैग्स मिल जाते हैं, एबीएस विद ईबीडी आता है, सीट बेल्ट वार्निंग है, टायर प्रेशर मॉनिटर मिल जाता है, क्रैश सेंसर्स, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आते हैं, battery cut off on impact accident के टाइम पे देखने को मिल जाता है, I P six seven certified battery और मोटर हैं जो कि वाटर प्रूफ और डस्ट प्रूफ होने वाले हैं। इसके अलावा की रिमाइंडर मिल जाता है, जियो फेंस अलर्ट मिल जाता है, speed sensing auto door lock है, impact sensing auto door unlock मिल जाता है और इसके प्री टेंशनर और लोड लिमिटर के साथ सभी सीट बेल्ट्स आपको देखने को मिल जाती हैं। यहाँ से आप करेंगे अपनी tiago EV को चार्ज। उससे पहले मैं इस पैनल को ओपन करके आपको दिखा देता हूं और बात कर लेते हैं इसकी चार्जिंग के बारे में। तो 15 एम्पियर के एसी सॉकेट से अगर आप इसे अपने घर में चार्ज करते हैं तो ये साढ़े आठ घंटों में 0 से 90% तक चार्ज हो जाती है। वहीं अगर आप 3.3 किलोवाट के चार्जर से चार्ज करते हैं तो ये साढ़े छह घंटे लेती है 90% चार्ज करने में। ये है इसका एसी सॉकेट और उसके नीचे दिया गया है डीसी सॉकेट। अगर आप इसे डीसी फास्ट चार्जर से चार्ज करते हैं तो ये सत्तावन मिनट में 0 से 70% तक चार्ज हो जाती है। वहीं अगर आप 7.2 किलोवाट के एसी चार्जर से चार्ज करते हैं तो ये 3.6 आवर में 90% चार्ज हो जाती है। कुछ इस तरीके से होने वाला है इसका पूरा रियर लुक। रियर लुक से देखने में इसका जो आईसी इंजन वाला वेरिएंट है उसी तरीके से देखने में लगती है। नीचे आपको मिल जाता है ब्लैक कलर का बम्पर, नीचे दिए गए हैं स्किड प्लेट्स, नीचे की साइड ही आपको दो पार्किंग सेंसर्स भी देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके tail lamps के बारे में। तो एलईडी tail lamps देखने को मिल जाते हैं विद रिवर्स लाइट और टर्न इंडिकेटर के साथ, और यहाँ पे रिवर्स कैमरा दिया गया है, टाटा का लोगो है, tiago EV की बैजिंग है और कुछ इस तरीके से यहाँ पे होने वाली है बैटरी की पोजिशनिंग। इसकी जो बैटरी है वाटर प्रूफ होने वाली है, डस्ट प्रूफ होने वाली है, I P six seven certified होने वाली है। बैटरी और मोटर पे आठ साल एक लाख साठ हजार किलोमीटर तक की वारंटी मिल जाती है। रिवर वाइपर दिया गया है, डिफॉगर दिया गया है और यहाँ मिल जाता है high mount tail lamp. Spoiler की पोजिशनिंग यहाँ पर दी गई है।
कुछ इस तरीके से होने वाली है tiago EV की रियर प्रोफाइल। अगर मैं बात करूं इसके बूट स्पेस के बारे में, इसकी बूट लिड को ओपन करने के दो तरीके हैं। आपके पास की में भी ऑप्शन है, वहीं अगर नीचे आप बूट लिड के नीचे यहाँ पे बटन को दबाते हैं तो बूट अपने आप ओपन हो जाता है। इसके साथ आपको मिल जाता है 240 लीटर का बूट स्पेस, पार्सल ट्रे के साथ आता है। कुछ इस तरीके से व्हाइट कलर में होने वाला है इसका पूरा इंटीरियर। तो इसमें नीचे बूट स्पेस की बात करूं तो इसमें आपको यहाँ पे मिल जाती है टाटा की बैजिंग और यहाँ पे चार्जर देखने को मिल जाता है, एसी चार्जर और पार्किंग ट्रायंगल्स दिए गए हैं और टायर मोबिलिटी किट भी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे कोई भी लाइट तो देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन बहुत सारे हुक आपको देखने को मिल जाते हैं। और ये है इसका 15 एम्प एसी सॉकेट, जिससे आप घर पे अगर चार्ज करते हैं तो साढ़े आठ घंटे में 10 से 90 परसेंट तक tiago EV चार्ज हो जाती है। तो इसमें काफ़ी सारी वार्निंग लाइट्स भी देखने को मिल जाती हैं। तो घर पे चार्ज करने के लिए तो ये है, लेकिन अगर आप बाहर डीसी फास्ट चार्जर से करते हैं तो सत्तावन मिनट में 10 से 70 परसेंट तक ये चार्ज हो जाती है। और ये है इसकी tyre mobility kit, tyre puncture kit भी बोल सकते हैं। ये है इसके पार्किंग ट्रायंगल्स और नीचे यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। अब इसके बूट स्पेस को बंद कर लेते हैं और यहाँ पे थोड़े बहुत हुक्स देखने को मिल जाएंगे जो कि तीन केजी तक की वेट कैपेसिटी के साथ आते हैं। दोनों साइड मिल जाते हैं, पार्सल ट्रे देखने को मिल जाती है। अब इसके बूट लिड को बंद कर लेते हैं। यहाँ से ग्रैब हैंडल दिया गया है बूट लिड को बंद करने के लिए। अब इसके पैसेंजर साइड डोर की बात कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपको दिखा दूं यहाँ पे वोकल फॉर लोकल की बैजिंग जो टाटा अपने सभी प्रोडक्ट्स में देते हुए आता है। और कुछ इस तरीके से होने वाला है rear passenger side interior. Rear passenger side door की बात करूं तो व्हाइट और ब्लैक कलर के कलर कॉम्बिनेशन के साथ मिल जाता है। यहाँ पे देखने को मिलता है ब्लैक कलर, स्पीकर्स दिए गए हैं, क्रोम की फिनिश के साथ डोर ओपनिंग हैंडल है। यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है, विंडो के कंट्रोल्स, यहाँ पे बोतल होल्डर दिया गया है, थोड़ा सा स्पेस है, नीचे स्पीकर्स हैं। रियर पैसेंजर साइड सीट्स की बात करूं तो आपको व्हाइट कलर की लेदराइट अपॉल्स्ट्री मिलती है। दोनों ही रियर पैसेंजर के लिए आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट तो देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन सीट की कुशनिंग होने वाली है एक नंबर। 10 लाख से कम के बजट में आपको एक EV प्रोवाइड की जा रही है, तो उसका इंटीरियर भी होने वाला है जबरदस्त। ऐसा नहीं है कि काफी कॉम्प्रोमाइज किए गए हैं। और यहाँ पे आपको सीट के पीछे कोई भी पॉकेट्स देखने को नहीं मिलते हैं, पार्सल ट्रे दी गई है और सेंटर में आपको आर्म रेस्ट भी देखने को नहीं मिलता है। लेकिन इसकी जो सीट बेल्ट हैं वो आती हैं आइसोफिक्स चाइल्ड सीट्स माउंट के साथ और प्री टेंशनर और लोड लिमिटर्स के साथ देखने को मिल जाती हैं। कुछ इस तरीके से थी पूरी रियर पैसेंजर साइड सीट्स। आइए अब बात कर लेते हैं ड्राइवर साइड डोर की और देखते हैं उसमें हमें क्या-क्या मिलने वाला है। ड्राइवर साइड डोर पे भी आपको ब्लैक और व्हाइट कलर का पूरा कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। प्लास्टिक की जो बिल्ड क्वालिटी है वो ऐसा नहीं कुछ कॉम्प्रोमाइज है, अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे स्पेस देखने को मिल जाता है, विंडो के कंट्रोल्स हैं, डोर लॉक अनलॉक के बटन दिए गए हैं। ड्राइवर साइड आपको one touch up down window देखने को मिल जाती है। डोर ओपनिंग हैंडल पे यहाँ पे क्रोम की फिनिश है और यहाँ पे दिए गए हैं ORVM के कंट्रोल्स।
और इसका प्लेट पे कोई भी बैजिंग देखने को नहीं मिलती है। और यहाँ पे नीचे टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन और ड्राइवर साइड सीट को आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, रिक्लाइन भी कर सकते हैं, मैनुअली होने वाला है, कोई भी इलेक्ट्रिकल सिस्टम देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जो सीट की कुशनिंग है और स्टिचिंग है वो होने वाली है भाई सच में एक नंबर। आप लोग खुद सीट पे फील करके देख सकते हैं कि भाई एक हैचबैक में और वो भी EV में मुझे मिलने वाली है इतनी तगड़ी वाली सीट है। और कुछ इस तरीके से ब्लैक और व्हाइट कलर के कॉम्बिनेशन में स्काई ब्लू कलर की थीम लिए हुए होने वाला है पूरा इसका डैशबोर्ड। आइए आप tiago EV के ड्राइवर सीट पे बैठ लेते हैं और बात कर लेते हैं इसके इंटीरियर के बारे में। इसके इंटीरियर में स्टीयरिंग व्हील के लेफ्ट साइड में आपको मिल जाता है इंजन स्टार्ट स्टॉप करने का बटन, जिसको आप जस्ट एक बार दबाते हैं तो इग्निशन थोड़ा सा ऑन हो जाता है। और अगर आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑन करना है और इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑन करना है तो आपको इसको एक बार और दबाना पड़ेगा। जब आप इसे एक बार और दबाते हैं तो यहाँ पे EV के वेलकम फंक्शन के साथ ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपका स्वागत करता है। इसमें आपको मिल जाता है फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो दिखाएगा speed, range, time, battery percentage और मल्टीपल ट्रिप्स देखने को मिल जाती हैं और ड्राइवर मोड शिफ्ट इंडिकेशन देखने को मिल जाता है और दो ड्राइविंग मोड्स आपको देखने को मिल जाते हैं। स्पोर्ट्स मोड के साथ ये गाड़ी आती है, इको और स्पोर्ट दो ड्राइविंग मोड्स देखने को मिल जाते हैं। चार्जिंग परसेंटेज ये दिखाता है और रीजनरेशन लेवल दिखाता है और कई सारी वार्निंग लाइट्स भी आपको देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ से आप इसको चेंज करके देख सकते हैं। अगर आप इसके रीजनरेशन लेवल को बढ़ा देते हैं तो आपको बेहतर रेंज मिलती है। गाड़ी जब एक्सेलरेशन छोड़ देती है, आप एक्सेलरेशन से पैर हटा लेते हैं तो ऑटोमेटिकली रीजनरेशन ब्रेकिंग स्टार्ट हो जाती है और बैटरी इस टाइम पे चार्ज होना भी स्टार्ट कर देती है। तो कुछ इस तरीके से था पूरा इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। पूरा होने वाला है डिजिटल में और ब्लू और मल्टीपल कलर्स में होने वाला है। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के चारों ओर भी आपको स्काई ब्लू कलर की EV थीम मिल जाती है। साथ में आती हैं कई सारी वार्निंग लाइट्स। यह है इसका flat bottom leather wrapped electrical power steering wheel, जिसके सेंटर में है टाटा का लोगो। यहाँ है वॉल्यूम अप डाउन के बटन, ट्रैक चेंज के बटन और यहाँ से वॉइस कमांड कंट्रोल के बटन और यहाँ पे स्मार्टफोन के बटन। और tiago EV में आपको मिल जाता है क्रूज कंट्रोल। स्टीयरिंग व्हील के राइट साइड में अगर आप जाते हैं आपको मिलते हैं हेडलैम्प्स के कंट्रोल, लेफ्ट साइड में दिए गए हैं वाइपर के कंट्रोल्स। तो दोस्तों नीचे आपको कोई भी बटन देखने को नहीं मिलते हैं, ऑटोमेटिक हेडलैम्प मिल जाता है। यह है इसका सेवन इंचेस का हरमन का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले, जो कि आता है आठ स्पीकर्स और चार ट्विटर्स के साथ। ये सपोर्ट करता है Apple CarPlay, Android Auto, USB, Bluetooth, SMS notification और रीड आउट, एफएम रेडियो और कई सारी व्हीकल सेटिंग्स देखने को मिल जाती हैं। अगर आप सेटिंग के अंदर जाते हैं तो व्हीकल सेटअप, ऑडियो सेटअप और वॉल्यूम के कई सारे फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं।
और इसके जो थीम सिलेक्शन में अगर आप जाते हैं तो आपको चार थीम का सिलेक्ट करने का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। चार थीम के ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। इसके इंफोटेनमेंट डिस्प्ले के नीचे भी आपको कुछ बटन्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि है रीजनरेटिव ब्रेकिंग को ऑन ऑफ करने का बटन। यहाँ से आप इसकी रीजनरेटिव ब्रेकिंग को ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। रीजनरेटिव ब्रेकिंग को आप जब बढ़ाते हैं तो उसको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे ये दिखाता है। रीजनरेटिव ब्रेकिंग बढ़ाने पे आपको मिल जाती है बेहतर रेंज। साथ ही दिया गया है फॉग लाइट का button, AC charger disconnect switch और कार लॉक अनलॉक करने का बटन भी आपको देखने को मिल जाता है। बूट लॉक और ओपन का बटन भी यहाँ से देखने को मिलता है। और यह है इसका fully climate control automatic AC, जिसके यहाँ पे कंट्रोल्स दिए गए हैं। नो सिलेक्टर स्विच दिया गया है और उसके नीचे आपको दिए गए हैं डिफॉगर्स वगैरह के कंट्रोल्स, रियर वाइपर के कंट्रोल, एक यूएसबी सॉकेट मिल जाता है और यहाँ पे एक डीसी सॉकेट भी मिल जाता है, कुछ स्पेस है। ये है इसका ड्राइव मोड सिलेक्टर नोब, जिसमें मिल जाता है न्यूट्रल, ड्राइव, रिवर्स और स्पोर्ट के फंक्शन। हैंड ब्रेक है, यहाँ पर एक सॉकेट है, थोड़ा सा स्पेस यहाँ है, दो कप होल्डर। और ग्लोब बॉक्स की बात करूं तो इसका ग्लोब बॉक्स आता है टैबलेट होल्डर के साथ और ये होने वाला है कूल्ड, काफ़ी ज़्यादा डीप है, इसमें आप अपनी बॉटल्स वगैरह को ठंडा रख सकते हैं। तो इसके जो डैशबोर्ड की बात करूं तो व्हाइट, ब्लैक और स्काई ब्लू कलर का जो एक्सेंस है वो लगता है एकदम प्रीमियम। और यहाँ पे I R B M automatic तो नहीं मिलता है, मैनुअल एडजस्ट करना पड़ेगा। और ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर नहीं मिलता है, ना कोई light, passenger side vanity mirror देखने को मिल जाता है। और केबिन लाइट्स की बात करूं तो आपको मिल जाती है सेंटर में, दोनों आगे और पीछे दोनों ही पैसेंजर के लिए यहाँ पे एक ही केबिन लाइट देखने को मिलती है, लेकिन वो एलईडी भी मिलती है। तो टाटा की साइड से यहाँ पे कोशिश की गई है कंफर्ट पूरा प्रोवाइड करने की बजट में। आइए इसके इंजन लिड को ओपन कर लेते हैं और बात कर लेते हैं इसकी बैटरी कैपेसिटी और मोटर के बारे में। ये आप tiago EV का लॉन्ग रेंज वेरिएंट देख रहे हैं XZ plus, जिसमें आपको 24 किलोवाट आवर की lithium ion battery permanent magnet synchronous motor के साथ मिल जाती है और ये जनरेट करती है 73 हॉर्स पावर और 114 एनएम का इसमें आपको टॉर्क देखने को मिल जाता है। वहीं अगर आप इसके बेस वेरिएंट्स में जाते हैं tiago EV medium range में, तो उसमें आपको 19.2 किलोवाट आवर की बैटरी मिल जाती है जो जनरेट करती है 60 हॉर्स पावर और 110 एनएम का टॉर्क, और उसमें आपको 257 किलोमीटर की बेहतरीन रेंज देखने को मिल जाती है। इसके अलावा tiago EV में आपको टाटा की इनबिल्ट जेट कनेक्ट ऐप मिल जाती है, जिससे आप अपने स्मार्टफोन से ही कार के 45 से ज़्यादा फीचर्स को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे intrusion alert, find my car, nearest charging station, real time charge status, emergency SOS, driving behaviour और कई सारे फीचर्स। तो कैसी लगी आपको tata tiago EV, कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।